हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे palazzo Pant की मोहरी का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन, जिसे हम Pintucks और cutwork के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी पैंट में से ये वाला फैब्रिक लिया है। ये लगभग पाँच इंच चौड़ा है और लंबाई में मैंने ये थोड़ा ज़्यादा ही लिया है क्योंकि इस पर Pintucks डलेगी और Pintucks डलने के बाद इसकी लेंथ कम रह जाती है, इसीलिए मैंने इसको थोड़ा लंबा ज़्यादा लिया है। और फैब्रिक को हम उल्टा करके रखेंगे और इसको इस कोने से, एक कोने से इस तरीके से फोल्ड करेंगे डायगोनल शेप में और यहाँ पे किनारे की Pintucks लगा देंगे। तो ये देखिए, एक Pintucks हमारी डल चुकी है और अब हम यहाँ से पौना इंच फैब्रिक को और फोल्ड करेंगे और अपनी दूसरी Pintucks भी डाल देंगे किनारी की ही। तो दो Pintucks ऐसे हमारी ये लग चुकी हैं और ऐसे ही हमने पौना पौना इंच के गैप पे पूरे फैब्रिक के ऊपर Pintucks लगा लेनी है। तो ऐसे हमने पूरे फैब्रिक के ऊपर एक तरफ की Pintucks डाल ली है और अब हमने क्या करना है, पहले इस कोने से हमने Pintucks डाली थी, अब हम इस कोने से ऐसे डालेंगे इस तरीके से। तो पहले हम Pintucks वाले फैब्रिक को उल्टा करके रखेंगे और इसको ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी किनारे की Pintucks लगा लेंगे। तो ऐसे हमने एक Pintucks डाल ली है। ऐसे ही हमने पौना पौना इंच के गैप के साथ ही इस तरीके से भी Pintucks डाल देनी है। तो ये देखिए, दोनों तरफ की Pintucks हमारी लग चुकी हैं और ये पैटर्न हमारा कितना ब्यूटीफुल तैयार हुआ है। और अब हम इसको अपनी पैंट पे रख के स्टिच करेंगे। तो ये मेरी पैंट की मोहरी वाली साइड है और इसको हमने सीधा करके रखना है और पैटर्न को इसके ऊपर हम उल्टा करके रखेंगे इस तरीके से और यहाँ पे आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई भी हमारी लग चुकी है और अब हम इसको ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे Pintucks वाले फैब्रिक को और यहाँ एक एक पैर की सिलाई लगा देंगे। तो ये वाली सिलाई भी हमारी लग चुकी है और अब हमने इसके नीचे cutwork लगाना है। तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो अब हमने ये वाली बुकरम पे अपना cutwork ड्रॉ करना है। तो cutwork ड्रॉ करने के लिए मैंने बुकरम में से ही ये छोटा सा पीस लिया है। ये लगभग ढाई इंच लंबा है और डेढ़ इंच चौड़ा है और इसको हम ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे और इस पर अपना cutwork ड्रॉ करेंगे पहले। और ऐसे आपने ड्रॉ करना है इस तरीके से।
ऐसे इसको गोलाई शेप दे देनी है यहाँ से। और अब हम अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट कर देंगे तो हमारा ये जो Cutwork है इस तरीके से आ जाएगा ऐसे। और अब हम इस पर ड्रॉ करेंगे इसको रख के ही ये वाले पैटर्न को। तो ये जो बुकरम ली है मैंने लगभग दो इंच चौड़ी ली है और लंबाई में ये हमारी पैंट की मोरी के जितनी ही है। और अब हम इस पर ऐसे नीचे की तरफ हमें आधा इंच बुकरम रखते हुए यहाँ पे सीधा सीधा मार्क कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए आधा इंच मैंने बुकरम छोड़ी है नीचे की तरफ। और अब हम इस पर अपना पैटर्न रखेंगे ये Cutwork वाला और ऐसे ड्रॉ कर देंगे। एक कोने से रखते हुए हम अपने पैटर्न को ऐसे ड्रॉ कर लेंगे सारा Cutwork. तो ऐसे हमारा ये सारा Cutwork ड्रॉ हो चुका है और अब हमने अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट भी कर लेना है। तो ये Cutwork हमारा ऐसे कट हो चुका है और अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर देंगे। तो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने पैंट में से ही लिया है और इसको ऐसे रखेंगे। लगभग आधा इंच आपने ऊपर से छोड़ के रखना है Cutwork को और इसको ये पेपर पेस्टिंग के साथ हम पेस्ट कर देंगे और ये आसानी से फैब्रिक के साथ चिपक जाएगा ऐसे। तो ऐसे सारे फैब्रिक के ऊपर मैंने पेस्टिंग लगा दी है और बिल्कुल इसके साथ का ही मैंने सेम फैब्रिक लिया है, सेम लंबा और सेम ही चौड़ा। और इसको हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे अपने Cutwork के साथ साथ सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई आप थोड़ा धीरे धीरे फिनिशिंग के साथ लगाएं। तो ऐसे सिलाई लग चुकी है और अब हम ये बाहर वाले फैब्रिक को यहाँ से कट कर देंगे, सिर्फ एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। और अब हमने यहाँ पे कट भी लगाने हैं, तो पहले बीच वाले कट लगा लेते हैं। तो ये कट ध्यान से लगाएं, आपकी सिलाई ना कटे, और एंड तक लगाएं ताकि अच्छी फिनिशिंग आए इसको पलटने के बाद। और अब हम इसकी गोलाई में भी कट लगा लेते हैं इस तरीके से।
तो कट भी हमारे लग चुके हैं और अब हम इसको पलट लेते हैं। तो पलटने के बाद हमारा ये Cutwork ऐसे आ जाएगा। तो अब हम इसको अपनी प्लाजो पैंट पे स्टिच करेंगे। तो ऐसे हम अपनी प्लाजो पैंट को सीधा करके रखेंगे और पैटर्न को इसके ऊपर उल्टा करके और यहाँ पे आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई भी हमारी लग चुकी है और अब हम इसको ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे हम एक पैर की सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई भी हमने लगा दी है और अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए कितना ब्यूटीफुल हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। तो आप भी अपनी प्लाजो पैंट पे ये ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये जो बॉर्डर है हमारा लगभग साढ़े पाँच इंच ये तैयार हुआ है, ये देखिए। तो आपने अपनी जो प्लाजो पैंट की लेंथ है वो साढ़े पाँच इंच कम कट करनी है। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद ये कुछ ऐसे आ जाएगी। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल डिज़ाइन हमारा ये रेडी हुआ है। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.